NAMASKAR, कैसे हो आप सभी। आज मैं आपके लिए कर आई हूँ CAREMEL BANANA, जो कि बहुत ही टेस्टी और यम्मी होता है। इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए बना लेते हैं आज की नई रेसिपी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया, मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। और आपको मेरी ये वीडियो वाली रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता, बट मेरा हौसला ज़रूर बढ़ता है आगे काम करने को। और आप मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैंने इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स को नोट कर दिया है, आप वहां से चेकआउट कर लीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम Banana लेंगे और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे और फिर इसका छिलका उतार कर हम इसे साइड में रख लेते हैं। तो चलिए इसका हम छिलका उतार लेते हैं। इसी तरह से हम सारे छिलके को उतार लेंगे। मैंने सारे छिलके उतार दिए हैं। अब मैं इसे बीच से डिवाइड कर दूंगी। तो चलिए इसे हम बीच से कट भी कर लेते हैं। और आप ज़्यादा ना पका हुआ केला लीजिएगा और ना कम पका हुआ, जो कि परफेक्ट पका हुआ हो आप उसी तरह का केला लीजिएगा। आप चाहे तो इसका पोर्शन भी साइड कर सकते हैं। तो लीजिए, मैंने इसे बीच से कट कर लिया है। अब मैं आपको आगे का प्रोसेस बताती हूँ। तो हम यहाँ पर एक पैन लेंगे और पैन को हल्का गर्म होने देंगे। जब पैन गर्म हो जाए तब हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। इसे हम बिना चम्मच, बिना स्पून, बिना कलछी के हेल्प से ही इसे चलाएंगे। सिर्फ इसके पैन को हम हिलाते रहेंगे ताकि ये कैरेमाइल होते जाए। जब ये कैरेमाइल हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे Banana. इसी तरह हम बाकी Banana को भी इसमें ऐड कर देंगे और धीमी आंच पर कुक करते रहेंगे। यहाँ पर शुगर थोड़ा ज़्यादा गर्म होता है तो आप थोड़ा केयरफुली इसे कीजिएगा।
और इसे धीमी आंच पर पकाते रहेंगे। जब ये एक तरफ कुक हो जाए तब इसे पलटकर दूसरे साइड को भी हम कुक कर लेंगे। ये अब कुक हो गया है, अब हम इसे निकाल लेंगे। तो चलिए इसे एक प्लेट पर हम निकाल लेते हैं और ये अच्छी तरह से भी कैरेमाइल हुआ है। इसी तरह हम बाकी बचे हुए Banana को भी कैरेमाइल कर लेंगे। तो हम फिर शुगर ऐड करेंगे और उसमें Banana ऐड करेंगे और इसे कैरेमाइल होने देंगे। तो लीजिए, ये सारा Banana कैरेमाइल हो गया है। अब हम इसे एक प्लेट पर निकाल लेते हैं परोसने के लिए और इसे गार्निशिंग करेंगे कद्दूकस किया हुआ नारियल और किशमिश से। तो ये तैयार है खाने के लिए। ये बहुत ही अच्छा लग रहा है ना देखने में, क्योंकि Ghar ka Zaika with khushbu में जो दिखता है वही पकता है। और ये बहुत अच्छी तरह से कैरेमाइल भी हुआ है। तो आप इसके इंग्रेडिएंट्स को नोट कर लीजिए। तो चलिए मैं इसे टेस्ट करके बताती हूँ कि ये कैसा बना है। देखिए, ये बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में।
सच में ये बहुत ही अच्छा बना है। आप इसे ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं। यकीन मानिए पेट भर जाएगा बट मन नहीं। तो आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें और हमें कमेंट कर कर बताएं कि हम आपके लिए क्या बनाएं। तो फिर मिलते हैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। तो thank you, thank you for watching, take care and NAMASKAR.